Today I will teach exercise 5.8 and your chapter name is Understanding Elementary Shape. Today we are understand what is polygon and what type of shapes are called polygon. So watch this video.
तो पॉलीगन समझने के लिए यहाँ पर दो चीज़ें बहुत ज़रूरी है जो पॉलीगन को डिफाइन करते हैं। एक तो पॉलीगन क्या होना चाहिए, लाइन सेगमेंट से मिलकर बना होने चाहिए, और दूसरी बात है कि क्लोज्ड होने चाहिए, ठीक है। तो लाइन सेगमेंट मतलब होता है कि एक सीधी लाइन, एकदम सीधी लाइन, स्ट्रेट लाइन से मिलकर बना होना चाहिए फिगर, ठीक है, और वो क्लोज्ड होना चाहिए, उसी को आप पॉलीगन कहते हैं। जैसे फर्स्ट फिगर यहाँ पर देख रहे हैं आप, तो ये लाइन सेगमेंट से मिलकर बना है, ठीक है, सीधी सीधी लाइनों से मिलकर बना है, क्लोज्ड है, कहीं से भी ओपन नहीं है, तो ये क्या है आपका पॉलीगन है, ठीक है। ये आपका पॉलीगन नहीं है, ये इसलिए पॉलीगन नहीं है क्योंकि ये तो क्लोज्ड है नहीं, यहाँ से ओपन है, ठीक है, ओपन है ये, और दूसरी बात यहाँ पे कर्व आ चुका है, ठीक है, तो उसमें कर्व नहीं होना चाहिए। ये भी आपका पॉलीगन नहीं है, क्यों नहीं है, ये भले ही सीधी लाइन से मिलके बना है, यहाँ पे देख लीजिए इस तरीके से और इस तरीके से शेप है, पर ये क्लोज नहीं है, ठीक है, बंद नहीं है, इसलिए ये भी पॉलीगन नहीं है। यहाँ पे देख लीजिए ये भी आपका पॉलीगन नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि ये क्लोज तो है, बंद तो है, पर क्या है, कर्व्ड लाइन है। पॉलीगन किसे कहते हैं, जो सीधी लाइन से मिलके बना होता है और वो क्लोज होना चाहिए, जैसे ये सीधी लाइन से मिलके बना हुआ है और क्लोज्ड है, कहीं से भी ओपन नहीं है, तो उसी को पॉलीगन कहते हैं। अब पॉलीगन जो होते हैं वो किस किस टाइप के होते हैं, एक तो होता है ट्रायंगल, इसकी तीन साइड है और तीनों ही क्लोज्ड है, तो एक पॉलीगन ये है। और फोर साइड अगर होंगे तो क्लोज्ड होगा तो यानी कि बंद होगा तो एक क्वाड्रिलेटरल कहलाता है, ठीक है। एक्सरसाइज 5.7 में हमने क्वाड्रिलेटरल के बारे में पढ़ा है, तो क्वाड्रिलेटरल भी पॉलीगन के अंदर आ जाता है। नाउ अगर हमने यहाँ पे इसकी थ्री साइडें थी तो इसको ट्रायंगल का, ये ट्रायंगल है, आइए आपको क्या कहलाता है, क्वाड्रिलेटरल कहलाता है, ठीक है। फोर साइड वाले, फोर साइड के अंदर जितने भी फिगर्स आते हैं वो सभी क्वाड्रिलेटरल के अंदर आते हैं, ठीक है। और तीन, तीन साइड से मिलकर बना हुआ जो भी फिगर होता है, सीधी लाइन से मिलकर बना हुआ ट्रायंगल के अंदर आता है, चाहे वो आइसोसेलेस ट्रायंगल हो, चाहे राइट ट्रायंगल हो, चाहे कोई से भी ट्रायंगल हो, छह प्रकार के ट्रायंगल है वो इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है। वो भी मैंने आपको पढ़ा रखा है। तो क्वाड्रिलेटरल हो गया, उसके बाद फोर साइड हो गए, थ्री साइड का ट्रायंगल, फोर साइड का क्वाड्रिलेटरल और फाइव साइड का, one two three four and five, ये भी सीधी लाइन से मिलकर बना है, क्लोज्ड है, कहीं से ओपन नहीं है, तो ये आपका क्या कहलाता है, पेंटागोन, पेंटागोन है, ठीक है। तो ये फाइव साइड हो गया। अब अगर सिक्स साइड होंगे अगर तो, यानी कि इस टाइप का, तो ये होगा आपका हेक्सागोन, तो ये आपका हेक्सागोन कहलाता है, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे। छह साइड का ये देख लीजिए, one two three four five and six. अगर सेवन साइड होंगे तो उसको क्या कहेंगे, तो वो आपका हेप्टागोन कहलाता है, ठीक है। हेप्टा के बाद आता है ऑक्टागोन, उसके बाद आता है नोनागोन, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे, साइड के अकॉर्डिंग है, थ्री साइड वाला ट्रायंगल, फोर साइड वाला क्वाड्रिलेटरल, फाइव साइड अगर होंगे तो पेंटागोन, सिक्स साइड होंगे तो हेक्सागोन, सेवन होंगे तो हेप्टागॉन, और एट होंगे तो ऑक्टागॉन, नाइन होंगे तो नोनागॉन, ठीक है। तो इस टाइप के शेप पॉलीगन के अंदर आते हैं, ये सभी पॉलीगन के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके पास लिखा हुआ है examine whether the following are polygon. इसमें बता रहा है आपने कौन से पॉलीगन है और कौन से नहीं है। If any one among them is not, अगर इनमें से जो पॉलीगन नहीं है तो से वाई, क्यों नहीं है, तो आपको ये बताना है कि पॉलीगन नहीं है तो क्यों नहीं है। तो फर्स्ट वाला पॉलीगन है, बिल्कुल नहीं, ये पॉलीगन नहीं है क्योंकि क्लोज नहीं है, यानी कि ओपन है। यहाँ देख लीजिए ओपन है ये। अगर ये स्टार्टिंग पॉइंट और ये एंडिंग पॉइंट मिले हुए होते तो ये शायद हम इसको पॉलीगन कह पाते, ठीक है। तो ये पॉलीगन नहीं है, क्यों नहीं है? Because it is not closed, ये बंद नहीं है, ठीक है। ये पॉलीगन है, यस, ये तो पॉलीगन है, आपको साफ दिख रहा है, सीधी लाइन से मिलके बना हुआ है और क्लोज्ड है, कहीं से भी ओपन नहीं है। ये पॉलीगन है, बिल्कुल नहीं, ये पॉलीगन इसलिए नहीं है क्योंकि ये क्लोज तो है पर ये सीधी लाइन से मिलके बना हुआ नहीं है, यानी कि लाइन सेगमेंट से नहीं बना हुआ है। तो इसमें लिखेंगे नो because, ऐसा कारण क्या है, because it is not drawn by using line segment, ये लाइन सेगमेंट से मिलके नहीं बना हुआ है। तो ये आपका पॉलीगन है लास्ट वाला, तो ये भी पॉलीगन नहीं है क्योंकि इसमें कर्व आ चुका है, ठीक है, ये सीधी लाइन नहीं है, तो इसकी वजह से ये क्या नहीं है, पॉलीगन नहीं है। तो no because it is not closed by line segment, ये लाइन सेगमेंट से क्लोज्ड नहीं है क्योंकि इसमें कर्व भी आ चुका है, ये कर्व की वजह से क्लोज्ड है, ठीक है। तो कर्व होना नहीं चाहिए पॉलीगन में। Now next question, question number three यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर टू आप खुद कर सकते हैं, फिगर देके आपको ये बताना है कि वो किस टाइप का पॉलीगन है। तो ये आपको मैंने पॉलीगन बताए हुए हैं, तो इनमें से एक पॉलीगन निकल ही जाएगा वो, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपके पास, ड्रॉ ए रफ स्केच, आपने एक रफ स्केच बनाना है रेगुलर हेक्सागोन का। अब रेगुलर हेक्सागोन क्या है, हेक्सागोन में तो आपको पता ही है कितने साइड होते हैं, छह साइडें होती है हेक्सागोन की। रेगुलर का मतलब होती है उसकी जो साइड है उसकी लेंथ क्या है, इक्वल है, और वो इक्वल एंगल भी बनाता है, ठीक है, यानी कि वर्टेक्स पे वो इक्वल एंगल भी बनाता है, वो चाहे एक्सटीरियर का हो चाहे इंटीरियर का हो। तो ये चीज़ें उसके अंदर आ जाती है रेगुलर के अंदर, ठीक है। तो आपने इस टाइप का एक फिगर बनाना है हेक्सागोन का, छह साइड को मिला के, और लिखा हुआ है connecting any three of its vertex. उसके जो वर्टेक्स होंगे, छह वर्टेक्स होंगे उसमें, उसमें से आपने थ्री वर्टेक्स को इस तरीके से जोड़ना है कि आपका ट्रायंगल बन जाए, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है identify the type of the triangle you have draw. तो जो आपने ट्रायंगल बनाया होगा तो आपने बताना है वो किस टाइप का ट्रायंगल है। ट्रायंगल कितने टाइप के होते हैं, छह टाइप के, तीन एंगल के बेस पे, तीन साइड के बेस पे मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ओके। तो वो ट्रायंगल किस टाइप का है वो आपने बताना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे रेगुलर हेक्सागोन का फिगर बनाएंगे। तो इस टाइप का हमने एक रेगुलर हेक्सागोन बना दिया, इक्वल लेंथ है इसकी, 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 और ये जो लाइन सेगमेंट है इनकी इक्वल इक्वल लेंथ है, और यहाँ पे जो एंगल बनेंगे वो भी इक्वल बनेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो बाहर के जो एंगल बनेंगे यहाँ पे वर्टेक्स पे, यानी कि यहाँ पे ये वो आपके वर्टेक्स पॉइंट कहलाते हैं, ठीक है। ये आपके वर्टिसेस हो गए, तो यहाँ पे जो एक्सटीरियर चाहे इंटीरियर हो, तो अगर हम एक्सटीरियर एंगल की बात करते हैं तो सब में एक्सटीरियर एंगल जो होगा इक्वल होगा। सब में अगर 90 बन रहा होगा तो सब में 90 बन रहा होगा बाहर, और 80 बन रहा होगा बाहर तो सब में 80 बन रहा होगा, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। और इंटीरियर में भी इक्वल एंगल होंगे रेगुलर हेक्सागोन, और ये लाइन जो सेगमेंट है ये भी इक्वल लेंथ की होगी। तो इसको नेम दे देंगे हम, सपोज ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी वर्टेक्स है, ई और एफ, ठीक है। तो इस तरीके से हमने दे दिया। अब आपने तीन वर्टेक्स को जोड़ना है, कोई भी तीन वर्टेक्स को जोड़ना है और ट्रायंगल बनाना है। तो सपोज हमने ए और डी और ए और सी को ज्वाइन कर लिया इस तरीके से, ठीक है। आप तो स्केल से ज्वाइन कर लेंगे इसको, मैं आपको समझाने के लिए इस तरीके से ज्वाइन कर लेता हूँ। तो ये हमने एक ट्रायंगल बना लेना है। तो आपने बताना है किस टाइप का ये ट्रायंगल है। थोड़े शेप थोड़ा गड़बड़ हो गया, नहीं तो थोड़ा इस सी ने थोड़ा इधर जाना था और शेप थोड़ा डिफरेंस आना था। हम एक काम करते हैं, ए और सी को ज्वाइन नहीं करते हैं, ए और डी को ज्वाइन किया और ए और ई को ज्वाइन कर लेते हैं इस तरीके से, ठीक है। इसको हम नहीं करते ज्वाइंट, अब ठीक शेप आ रहा है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे let A B C D E F is a regular hexagon. माना कि रेगुलर हेक्सागोन है क्योंकि इसकी छह साइड है, 1 2 3 4 5 and 6, and join A E and A D, और हमने ए ई और ए डी को ज्वाइन कर दिया। देयर अब यहाँ हम जानते हैं कि ए डी और ए ई क्या होगा, इक्वल लेंथ के होंगे, क्योंकि ये रेगुलर हेक्सागोन है। इसके वजह से अगर आप कोई भी दो लाइन इसमें ड्रॉ करते हैं और ट्रायंगल बनाते हैं तो इसकी जो साइड की जो लेंथ होगी वो भी अपने आप क्या निकलती है, बराबर निकलती है, ठीक है। तो ये बराबर है। Then we can say triangle A D E is an isosceles triangle. इसे हम आइसोसेलेस ट्रायंगल कहेंगे, क्योंकि अगर ये दो साइड इक्वल लेंथ की है तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है, मैंने आपको बताया हुआ आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, दो साइड इक्वल लेंथ की होती है और तीसरी साइड डिफरेंट लेंथ की होती है, ठीक है। तो ये आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल है, इस टाइप का आइसोसेलेस ट्रायंगल बनता है, दो साइड इक्वल लेंथ की होती है और ये डिफरेंट लेंथ की होती है। I hope you understand this. Now next question, question number 5 आपके पास एंड लास्ट क्वेश्चन आपका ये, a diagonal is a line segment that join any two vertices of the polygon and is not a side of polygon. Draw a rough sketch of a pentagon and draw its diagonal. तो आपने एक पेंटागन बनाना है, उसका आपने डायगोनल्स ड्रॉ करना है। आपको कहा गया कि जो डायगोनल्स हैं वो पॉलीगन के साइड नहीं है, ठीक है।
तो इस तरीके हम एक पेंटागन ड्रॉ करेंगे। तो पेंटागन की कितनी साइडें होती है? फाइव साइडें। ट्रायंगल की थ्री साइडें होती है, क्वाड्रिलेटरल की फोर होती है, पेंटागन की फाइव होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने एक पेंटागन ड्रॉ कर लिया है। सपोज ये आपका ए बी सी डी और ई है, ठीक है। लेट, अब जो जो ड्रॉ किया है यहाँ भी लिख देंगे, let A B C D is a pentagon, ये आपका पेंटागन है। एंड अब हम इसमें ड्रॉ करेंगे। देखिए कहा गया कि लाइन सेगमेंट है, एक डायगोनल आपने ड्रॉ करना है इसके अंदर। डायगोनल मतलब जो अपोजिट वर्टेक्स को कनेक्ट करती होगी। तो हमने इस तरीके से ये डायगोनल ड्रॉ कर लिया है और एक बी से ये डायगोनल भी हमने ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। तो बी की तो बारी हो गई। अब हम ए की बारी से देखते हैं। ए के लिए अपोजिट होगा एक ये सी और एक ये डी, ठीक है। तो ए और बी की तो हो गई। अब ई से देखते हैं हम उसके अपोजिट क्या है। ई के अपोजिट एक तो बी है, वो बना हुआ है। ई के अपोजिट एक सी है, तो इसको हम ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। अब हम डी से देखते हैं, डी के अपोजिट क्या था, ये और ये थे, तो ये हमने ड्रॉ कर रखे हैं। सी के अपोजिट देखते हैं हम, तो सी के अपोजिट ये था, ये था, वो हमने ड्रॉ किए हुए हैं। तो और तो ड्रॉ नहीं हो सकते, यानी कि इतने ही डायगोनल ड्रॉ हो सकते हैं। तो आपने क्या क्या ड्रॉ, डायगोनल ड्रॉ किए एंड ज्वाइन लिख देंगे यहाँ पे। हमने ज्वाइन किया A C A D, A C A D और ये वाला बी ई बी डी। और आपने सी से देखेंगे तो ए सी आपने ज्वाइन किया था और ई सी, ठीक है। और डी से देखेंगे तो ए डी, तो ए डी की बारी लिख दिया हमने, डी बी यानी कि बी डी, वो भी हमने लिखा हुआ है। ई से देखने पे ई सी वो हमने लिखा हुआ है और ई बी यानी कि बी ई, तो ये सब लिखे हुए हैं हमने, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि हमने ए सी ए डी ज्वाइन किया, ए सी ए डी, उसके हमने बी से देखा तो बी ई बी डी ये ज्वाइन किया, और हम सी से देखते हैं तो सी ई, तो ये सी ई हमने लिख दिया, और एक हमने ए सी ज्वाइन किया था और ए सी हमने ऑलरेडी लिखा हुआ है इसलिए दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। डी पॉइंट को देखते हुए हमने ए डी और डी बी ज्वाइन किया तो ए डी भी हमने लिखा हुआ है और डी बी भी हमने लिखा हुआ है यानी कि बी डी। फिर ई को देखिए लास्ट ये रह गया, तो हमने बी ई यानी कि ई बी और ई सी ज्वाइन किया था, तो हमने यहाँ पे ई बी भी लिखा हुआ है, ए सी भी लिखा हुआ है, तो दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है। तो इतनी चीज़ों को हमने ज्वाइन किया हुआ है, ठीक है। तो इसमें लिख देंगे एंड या they are diagonals of the pentagon. ये क्या थे, पेंटागन के डायगोनल्स भी है। I hope you understand this. Thank you for watching.